नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के शासनादेश जारी को लेकर साथ में यूपीटीईटी 2021 प्रश्नों पर कितने कॉमन अंक मिलेंगे, 6800 छात्रों को नियुक्ति का हाई कोर्ट का आदेश, असिस्टेंट प्रोफेसर के परिणाम और उत्तर कुंजी पर बड़ी अपडेट, RRB NTPC पर महत्वपूर्ण निर्णय के साथ उत्तर प्रदेश के समस्त स्कूल कॉलेजों को खोलने का आदेश जारी हो चुका है। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं your new direction YouTube channel. ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट, ऐसी ही लेटेस्ट जानकारी, ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो तुरंत वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे यूपीटीईटी 2021 के प्रश्नों पर कॉमन अंक को लेकर। जी हाँ, जैसा कि हम आपको बता दें कि यूपीटीईटी की संशोधित उत्तर कुंजी 23 फरवरी 2022 को जारी होगी, वहीं पर परिणाम 25 फरवरी 2022 को जारी होने वाला है। अगर हाई कोर्ट की किसी भी प्रकार की 22 फरवरी को होने वाली जो सुनवाई है उस पर रोक नहीं लगती है यूपीटीईटी पर, तो हम आपको बता दें कि पीएनपी की तरफ से मैक्सिमम तीन कॉमन अंक यहाँ पर आप सभी को मिलने वाले हैं। और ये कॉमन अंक दो तरह से भी हो सकते हैं, या तो सभी को कॉमन अंक दिए जा सकते हैं, या तो वो तीन प्रश्न हैं जिस पर दो उत्तर सही बनाए गए हैं जो कि 2017 पर भी था, या दोनों उत्तरों पर जिन छात्रों ने क्लिक किया है किसी एक में भी, तो उनको भी काम यहाँ पर नंबर दिया जा सकता है, या सभी को चारों प्रश्नों को सही, यानी कि चार जो प्रश्न हैं उनके चारों उत्तरों को सही मानते हुए कॉमन अंक दिया जा सकता है। तो फिलहाल ये पीएनपी की जो संशोधित उत्तर कुंजी आएगी उसके बाद ही यहाँ पर जानकारी हो पाएगी। उम्मीद यह है कि तीन अंक सभी को मिलना यहाँ पर तय है। तो जो भी तीन अंक से छात्र फेल हो रहे होंगे उन सभी को यहाँ पर पास होने के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट आ चुकी है। चलिए अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। अभी तक उत्तर प्रदेश में जो पिछला आदेश हुआ था समस्त स्कूल कॉलेजों को खोलने के लिए, वो नौ कक्षा नौ से ऊपर तक के विद्यालयों को खोलने का आदेश हुआ था। लेकिन अब यूपी में सोमवार से यानी कि चौदह फरवरी 2022 से सभी स्कूलों को खोलने का निर्णय यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के माध्यम से ले लिया गया है। और इसी के क्रम में अवनीश कुमार अवस्थी जी हैं, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से समस्त विभागों को, समस्त जिलाधिकारियों को 11 फरवरी 2022 को यह नोटिस जारी किया गया और बताया गया कि उत्तर प्रदेश में नर्सरी और कक्षा एक के जितने भी ऊपरी विद्यालय हैं उन सभी को सोमवार यानी कि 14 तारीख से 14 फरवरी 2022 से खोल दिया जाए। साथ में कुछ जो भी रेस्टोरेंट हैं, सिनेमा हॉल हैं, स्विमिंग पूल हैं, वाटर पार्क है, इन सभी को भी खोलने का निर्णय ले लिया गया। आप देख सकते हैं कि 14 फरवरी 2022 से अग्रिम आदेशों तक सभी चीज़ों को खोलने का आदेश जारी हो चुका है। अब बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की तरफ और अगली अपडेट के बारे में हमने आपको कल भी बताया था, लेकिन हम आपको एक विस्तार से यहाँ पर बता दें, 10 फरवरी 2022 को ये पहला ऐसा आदेश है जहां पर प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती होने जा रही है। जी हाँ, जिसके लिए शिक्षा निदेशक की तरफ से समस्त मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक को ये आदेश जारी किया गया और पूछा गया कि कितने रिक्त पद यहाँ पर उपलब्ध हैं, इसके बारे में बताया जाए। देखिए, जो उत्तर प्रदेश में प्राथमिक विद्यालयों की शिक्षक भर्ती है जो कि सत्रह हजार पदों पर होनी थी, वो प्रक्रिया पूरी तरह से ठप हो चुकी है। वो प्रक्रिया तब शुरू होगी जब कोई नई सरकार 10 मार्च के बाद आएगी। उसके लिए छात्रों को फिर से अपनी आवाज़ को बुलंद करना पड़ेगा, तब आपको एक बड़े पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती मिलेगी। लेकिन उससे पहले ये जो पहली बार होने जा रहा है अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती की जो प्रक्रिया है, ये होने की पूर्ण संभावना है, क्योंकि जो प्रक्रिया है वो यहाँ पर शुरू कर दी गई है। बताया गया है कि प्राइमरी विभाग के बालक और बालिका में जितने भी सृजित पद हैं और रिक्त पद हैं, उनकी जो संख्या है वो यहाँ पर मांग ली गई है, अधियाचन के तौर पर मांग ली गई है, जिसके लिए यहाँ पर 16 फरवरी 2022 तक हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी ईमेल के माध्यम से हर हाल में भेजने के लिए आदेश जारी किए गए हैं। और इस आदेश के बाद, यानी इस जो रिक्त पदों का ब्यौरा है, जो अधियाचन है, वो प्राप्त होने के बाद अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन देखने को मिलेगा। फिलहाल कितने पदों पर भर्ती आएगी इसकी अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हो सकती, क्योंकि रिक्त पदों का जो अधियाचन है अभी मांगा गया है। उसके बाद क्या इसमें शैक्षिक योग्यता होगी, कैसे यहाँ पर सिलेक्शन होगा, इन सभी चीज़ों की जो घोषणा है वो रिक्त पद आने के बाद जो आधिकारिक यहाँ पर विज्ञापन जारी होगा ऑनलाइन आवेदन के लिए, उस पर यह चीज़ें स्पष्ट हो सकेंगी। तो वो जैसे ही विज्ञापन आएगा उसकी जानकारी हम आपको अलग से वीडियो के माध्यम से जरूर दे देंगे। उसके लिए आप इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसका notification आपको मिल सके। चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की तरफ, और अगली अपडेट आ रही है ओबीसी अभ्यर्थियों की नियुक्ति को यहाँ पर चुनौती दे दी गई है। जी हाँ, 6800 रिक्त पदों पर नियुक्ति के शासनादेश के खिलाफ हाई कोर्ट यहाँ पर छात्र पहुँच चुके हैं और इसी क्रम में यहाँ पर उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में रिक्त रह गए 6800 पदों पर ओबीसी अभ्यर्थियों की जो नियुक्ति किए जाने के लिए प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया था, तो उसमें जिन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन नहीं हुआ, यानी कि बहुत ही कम मेरिट थी, वो सभी अभ्यर्थी इस निर्णय के खिलाफ हाई कोर्ट की शरण में जा चुके हैं। इसका जो, जो लिस्ट है वो 5 जनवरी 2022 को जारी की गई थी और शासनादेश को याचिका में चुनौती यहाँ पर दे दी गई। इसी शासनादेश को याचिका में चुनौती दी गई है जो 5 जनवरी 2022 को जारी हुआ है। और हाई कोर्ट ने प्रदेश सरकार को पूरे मामले की जानकारी उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। साथ में आदेश न्यायमूर्ति राजीव जोशी ने प्रतीक मिश्रा की याचिका पर यह आदेश दिए हैं। हाई कोर्ट ने यहाँ पर स्पष्ट तौर पर कहा है कि बिना किसी शासनादेश और बिना किसी विज्ञापन के 6800 जो शिक्षकों की भर्ती की जा रही है आरक्षण के तौर पर, वो नहीं की जा सकती है, स्पष्ट कर दिया है। उन्होंने कहा है कि सरकार बिना कोई विज्ञापन जारी किए इस रिक्त पदों को बिल्कुल भी नहीं भर सकती है। साथ में उन्होंने कहा है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में इन रिक्त पदों को बिल्कुल भी नहीं जोड़ा जा सकता है, केवल क्योंकि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के लिए शासनादेश जारी हुआ था। इन्हीं सभी जवाबों पर, इन्हीं सभी सवालों पर जवाब के लिए हाई कोर्ट ने शासन को यहाँ पर आदेश किया है और इस पर अगली सुनवाई पर जो निर्णय है वो सरकार की तरफ से हाई कोर्ट के सामने रखे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर इस भर्ती पर निर्णय देखने को मिलेगा। तब तक जो 6800 की प्रक्रिया वो फिलहाल रुकी हुई है। आचार संहिता की भी मामला है, हाई कोर्ट का भी मामला है, इन सब कारणों से यह प्रक्रिया रुकी है। अब यह प्रक्रिया नई सरकार में यानी 10 मार्च के बाद ही शुरू होने की पूर्ण संभावना है और हाई कोर्ट सुनवाई के आदेश के बाद ही यह भर्ती प्रक्रिया शुरू हो पाएगी। अगली जो अपडेट है वो उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग की तरफ से आ चुकी है। जहां यहां पर बता दिया गया है, मैंने आपको कल वीडियो के माध्यम से भी बता दिया था कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के सभी विषयों की जो संशोधित उत्तर कुंजी है वो आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दी गई है, क्योंकि इसके अंतिम जो उत्तर कुंजी जारी करने से पहले जो आपत्तियां थी वो ले ली गई थी और आपत्तियां बहुत ही ज़्यादा आई थी। उन सभी के निस्तारण के बाद जो संशोधित उत्तर कुंजी है वो यहाँ पर जारी कर दी गई है। हम आपको बता दें कि 2002 पदों के लिए विज्ञापन संख्या 50 के तहत 47 विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की यह भर्ती प्रक्रिया के लिए संशोधित उत्तर कुंजी जारी हुई है। अब हम आपको बता दें छात्रों को इसमें परिणाम का इंतजार है, तो यहाँ पर प्राप्त जानकारी के अनुसार 20 फरवरी 2022 तक जो लिखित परीक्षा का परिणाम है वो आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। ये आधिकारिक वेबसाइट से जहां पर आप संशोधित उत्तर कुंजी को डाउनलोड कर पाएंगे और यहीं से आप इसके परिणाम को भी देख पाएंगे। तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की तरफ और अगली अपडेट आ रही है RRB NTPC को लेकर। जी हां, अभ्यर्थियों की बात आज सुनेगी कमेटी। रेलवे भर्ती बोर्ड NTPC में गड़बड़ी मामले में कोरल क्लब में आज सुनवाई होगी, यानी कि 12 फरवरी 2022 को सुबह ग्यारह बज के तीस मिनट से अफसर यहां पर छात्रों से मुलाकात करेंगे और उनकी बातों को सुनेंगे। ये सुनवाई लगभग दो घंटे चलेगी, यानी एक बज के तीस मिनट तक लगभग ये सुनवाई चलेगी। तो जो भी छात्र यहाँ पर सुनवाई के लिए उपस्थित होंगे वो अपनी बातों को यहाँ पर रखेंगे और उसी के आधार पर मार्च में अंतिम निर्णय लेने के बाद इस भर्ती प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। अगली अपडेट आ गई है इग्नू से। जी हाँ, जनवरी सत्र में दाखिले के लिए 22 तक यहां पर आवेदन लिए गए। Indira Gandhi national open university में शैक्षणिक सत्र 2022-23 के तहत जनवरी सत्र में दाखिले के लिए 22 फरवरी तक आवेदन यहां पर कर सकते हैं। अगर आप दाखिला लेना चाहते हैं तो इस आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर यहां पर आपको अपना पोर्टल अकाउंट बनाकर और यहां से आप दाखिला ले सकते हैं।